Hello friends, welcome to Polytechnic Pathshala. आज हम लोग आपका LEET क्लास में, ठीक है, LEET के लिए जो thermodynamics पढ़ चुके हैं, thermodynamics सब्जेक्ट, उनके आधार पे हम लोग क्वेश्चन करने जा रहे हैं, यानी जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो MCQ हम लोग करने जा रहे हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, ठीक। तो <clears throat> इसमें हमारा पहला क्वेश्चन जो है वो आपके सामने है। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन कह रहा है कि which of the following is, ये कह रहा है which of the following is an extensive property, ठीक है। तो कौन सा जो है एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है निम्न में से? तो डेंसिटी इंटेंसिव प्रॉपर्टी होता है, volume extensive property, boiling point, ठीक है, ये क्या है, प्रॉपर्टी तो नहीं है ये, बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट, हालांकि टेम्परेचर है एक तरह से, बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट क्या है, टेम्परेचर है, तो वो अगर प्रॉपर्टी के रूप में अगर काउंट किए जाएंगे तो क्या होंगे, क्योंकि टेम्परेचर कैसा होता है, इंटेंसिव प्रॉपर्टी होता है। तो कौन सा एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होगा हमारा, बी। तो ऑप्शन कौन सा वाला हमारा सही है, बी सही है, ठीक है। ये हम लोग पढ़े हुए हैं इंटेंसिव और एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज में, ठीक है। आप लोग एक बार रोक के देख लिया करें, कर लिया करें, ठीक है ना। फिर आ, मतलब एक बार वीडियो को रोक सकते हैं, ऐसा भी कर सकते हैं, अपने हिसाब से लगा सकते हैं, लेकिन बहुत सामने सामने सब कुछ क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन क्या है, the property enthalpy is defined as the, तो प्रॉपर्टी इंथैल्पी को कैसे परिभाषित किया जाता है? पहला है कि difference of the pressure and specific volume, दूसरा है sum of the pressure and specific volume, तीसरा है sum of the internal energy and the product of the pressure and specific volume, product of the pressure and specific volume, ठीक है। तो अगर बात करें तो यहाँ पे देखिए <clears throat> हम लोग जानते हैं कि इंथैल्पी जो होता है एच इज इक्वल टू ये होता है you plus P V. तो अगर कैपिटल एच है, ठीक है, कैपिटल एच है तो यहाँ पे टोटल इंटरनल एनर्जी होगा और ये टोटल वॉल्यूम होगा। लेकिन यही स्मॉल अगर है, स्पेसिफिक इंथैल्पी अगर है तो स्मॉल you होगा और पी स्मॉल we होगा। तो यहाँ पे स्पेसिफिक वॉल्यूम होगा, ये इंटर स्पेसिफिक इंटरनल एनर्जी होगा, ये स्पेसिफिक आपका इंथैल्पी होगा। तो यहाँ पे कहीं भी टोटल वॉल्यूम नहीं लिखा, स्पेसिफिक वॉल्यूम लिखा है। तो हालांकि ये ऑप्शन सी सही दिख रहा है क्योंकि sum of the internal energy and the product of the pressure and specific volume, तो एक्चुअली में स्पेसिफिक नहीं होना चाहिए, लेकिन कभी कभी एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ ही देता है और ये एग्जाम किसी एग्जाम का क्वेश्चन ही पूछा हुआ है, ठीक है। तो अब इसको तो एलिमिनेट आप कर नहीं सकते, इसीलिए हमने जो है इसको हटाया नहीं, इसको रखा ताकि आपको समझ में आए। एक्चुअल में तो ये होना चाहिए, specific enthalpy is equal to specific internal energy plus pressure into product, मतलब प्रेशर और स्पेसिफिक वॉल्यूम का प्रोडक्ट। तो यही है sum of internal energy and the product of the pressure and volume, ये इंथैल्पी होगा, टोटल इंथैल्पी। और ये क्या होता है, स्पेसिफिक। स्पेसिफिक का मतलब क्या, टोटल में हम क्या कर देते हैं, मास मास से डिवाइड कर देते हैं, यही ना है।
तो ये क्या हो जाता है, सब स्मॉल में हो जाता है, स्पेसिफिक सब कुछ, ठीक है, इतना तो हम लोग जानते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन कह रहा है तीसरा वाला, the system the system is said to be in thermodynamic equilibrium if the system is in. तो यहाँ पे जो है दो ही ऑप्शन है, तीन ऑप्शन जो है गायब दिख रहे हैं। तो जो जो लोग पेड बैच लिए हैं, जो लोग मतलब कोर्स परचेज किए हैं, उन लोगों को तो मिलेगा पीडीएफ, तो उसमें जो है ऐसा नहीं होगा कि कटा मिलेगा, उसमें आपको साफ साफ दिखेगा। ये बोर्ड पर स्ट्रेच करने पर ऐसा हो गया है, ठीक है, गायब हो गया। हम बता देते हैं आपको, ऑप्शन बता देते हैं। ए तो हो गया ऑप्शन कि केमिकल इक्विलिब्रियम, बी हो गया thermal chemical and mechanical equilibrium, C हो गया आपका, सी है मैकेनिकल इक्विलिब्रियम, सी ऑप्शन क्या है, केवल मैकेनिकल इक्विलिब्रियम, और डी ऑप्शन जो है आपका वो है थर्मल इक्विलिब्रियम। तो कह रहा है system is said to be in thermodynamic equilibrium, यानी ऊष्मागतिकी साम्य अवस्था में कहा जाएगा अगर सिस्टम किसमें हो, तो हम लोग जानते हैं तीनों में होना चाहिए, thermal equilibrium, chemical equilibrium and mechanical equilibrium, इन तीनों में होना चाहिए। यहाँ तक कि कहा जाता है फेज इक्विलिब्रियम में भी होना चाहिए, चार में, लेकिन अभी के लिए आपके लिए यही सही है। तो थर्मल, केमिकल और मैकेनिकल तीनों इक्विलिब्रियम में होना चाहिए, तभी वो थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में होगा सिस्टम, ठीक है, ये हम लोग पढ़े हुए हैं, ठीक। आगे पांचवा क्वेश्चन, फिर से इसका एक ऑप्शन गायब है, ठीक है, इसका भी पीडीएफ में गायब नहीं रहेगा, आप जब आपको जब मिलेगा <clears throat> यहाँ पर गायब हो गया है। तो control volume in a thermodynamic system refers to, तो कंट्रोल वॉल्यूम, ठीक है, कंट्रोल वॉल्यूम थर्मोडायनेमिक सिस्टम में क्या कहा जाता है, a specified mass in the fluid flow, mass that moves across the boundary, C fixed region in space for thermodynamic study, या D transfer of energy across boundary, ठीक है। हाँ, ट्रांसफर ऑफ एनर्जी यहाँ पे है, ट्रांसफर ऑफ एनर्जी अक्रॉस, इतना आपको दिख रहा होगा तो दिख रहा होगा, लेकिन transfer of energy across boundary है, ठीक है, इतना कर लीजिएगा, अगर आपको ऑप्शन लिखना है तो ये लिख लेंगे, ठीक है। तो कौन सा वाला सही है, कंट्रोल वॉल्यूम क्या होता है एक्चुअली में, कंट्रोल वॉल्यूम हमने बताया कि एक फिक्स्ड रीजन होता है जिससे होकर के कोई चीज, कोई मतलब सब्सटेंस फ्लो होता है, मास फ्लो होता है, उसको हम लोग बोलते हैं क्या, उसको हम लोग कंट्रोल वॉल्यूम, यानी क्या होगा, fixed region in space for thermodynamic study. जैसे हमने नोजल का एग्जांपल लिया, नोजल में हम क्या लेते हैं, ऐसे अपना कंट्रोल वॉल्यूम चूज करते हैं, तो ये क्या होता है, एक फिक्स्ड रीजन होता है, ठीक है ना, यानी क्षेत्र होता है, एक स्थिर क्षेत्र होता है जिससे होकर के कोई भी फ्लूइड फ्लो होता है या जो भी हो रहा, हम स्टडी के लिए यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो ये fixed region in a space for thermodynamic study होता है, ठीक है। चौथा पांचवें पर आते हैं, which of the following is an example of an isolated system. तो कौन सा इसमें से आइसोलेटेड सिस्टम का एग्जाम्पल है thermoflask, a cup of hot coffee, pressure cooker या boiling water with a lid. तो आइसोलेटेड सिस्टम का मतलब क्या होता है, कोई न तो उसमें ऐसा सिस्टम, ठीक है ना, आइसोलेटेड सिस्टम कहलाएगा आइसोलेटेड, अगर कोई भी एनर्जी का एनर्जी का ट्रांसफर नहीं हो रहा है और कोई भी मास का भी ट्रांसफर नहीं हो रहा है, यानी मास और एनर्जी दोनों का ट्रांसफर नहीं होना चाहिए। तो देखिए कप ऑफ हॉट कॉफी में एनर्जी का ट्रांसफर होगा, सराउंडिंग की ओर उष्मा का स्थानांतरण होगा तो एनर्जी ट्रांसफर ही है। प्रेशर कुकर में आप लोग गर्म करते हैं, ठीक है, कोई भी गर्म करता है तो गर्म कर रहा है तो एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है। Boiling water with lid, boiling water lid भले ही वाटर बॉयल कर तो रहा है, लीड है, लीड मतलब बंद है, ठीक है, लेकिन फिर भी वाटर क्या हो रहा है, बॉयल हो रहा है, तो वहां पे एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है। तो थर्मोफ्लास्क जो होता है वो क्या है आपका आइसोलेटेड सिस्टम का एग्जाम्पल है, क्योंकि इससे जो होता है ये भी परफेक्ट नहीं है लेकिन काइंड ऑफ है, क्योंकि इससे होकर के ऊर्जा का स्थानांतरण होने नहीं दिया जाता है, मतलब उष्मा का स्थानांतरण, लेकिन फिर भी होता है, धीरे धीरे ही होता है। आइडियल तो नहीं है, मतलब परफेक्ट तो नहीं है, लेकिन हम मान सकते हैं कि थर्मोफ्लास्क क्या है, आइसोलेटेड सिस्टम का एग्जाम्पल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है internal energy of a perfect gas depends upon. तो एक परफेक्ट गैस का इंटरनल एनर्जी किस पर डिपेंड करता है, तो ये हम आपको बताए हैं जूल्स लॉ, जिसको हम लोग बोलते हैं। जूल्स लॉ के अनुसार जो इंटरनल एनर्जी होता है वो फंक्शन आप क्या होता है, temperature for an ideal gas बताए थे, और यू जो होता है एम सी वी टी के बराबर होता है, ठीक है, ये फार्मूला होता है। और यही चेंज इन इंटरनल एनर्जी लिखना होता है तो M C V D T के बराबर होता है, ठीक है। तो ये इंटरनल एनर्जी के फार्मूले हैं, ठीक है। तो क्या होगा, तो internal energy of a perfect gas depends upon, ये जूल्स लॉ ही होता है, ठीक है ना, मतलब ये जूल्स लॉ ही है जो ये बताता है internal energy is a function of temperature, तो टेम्परेचर ओनली होगा। कौन सा वाला ऑप्शन सही होगा, टेम्परेचर ओनली, टेम्परेचर वॉल्यूम, ये सब नहीं होगा, ठीक है। आठवां कह रहा है in a polytropic process if the value of n is equal to one the process will be, तो P V is equal to N जो होता है कांस्टेंट, ये हमारा पॉलीट्रोपिक प्रोसेस है, एन इज इक्वल टू जब आप वन रखेंगे तो P V is equal to constant होगा। तो इसमें क्या है, टी नहीं दिख रहा है, इसमें क्या रहा है, टी नहीं दिख रहा है, यानी कैसा प्रोसेस होता है, आइसोथर्मल प्रोसेस, ठीक है, एन आइसोथर्मल प्रोसेस, ठीक है। P V is equal to constant क्या होता है, क्योंकि P V upon T is equal to constant होना चाहिए जनरल, इन जनरल। अब टी भी अगर कांस्टेंट हो गया तो वो भी इसमें चला जाएगा, तो P V is equal to constant हो जाएगा। तो आइसोथर्मल प्रोसेस में, ठीक है ना, आपका क्या होता है, आइसोथर्मल प्रोसेस में n is equal to one होता है। तो ये सब बताए भी हैं आपको, ये पढ़ाए हैं तो पूरा बताया भी है, तो आप इतना तो जानते हैं, ठीक है। आठवां है which of the following states that the volume of a gas is inversely proportional to the pressure pressure of a gas. तो volume of a gas is inversely proportional to pressure of a gas, ये किसके द्वारा, बॉयल्स लॉ के अनुसार हम लोग जानते हैं, ठीक है। तो गेलुसाक लॉ क्या होता है, चार्ल्स लॉ क्या है, अवोगाद्रो लॉ क्या है, ये भी पढ़ लेना आपके लिए जरूरी है, पढ़ाए भी हैं, आप लोग पढ़ लेंगे, ठीक है। दस नवा क्वेश्चन है, dash is not a property of a system, ठीक है। तो कौन सा एक सिस्टम का प्रॉपर्टी नहीं है, स्पेसिफिक वॉल्यूम प्रॉपर्टी है, टेम्परेचर प्रॉपर्टी है, प्रेशर प्रॉपर्टी है, हीट प्रॉपर्टी नहीं है। तो हम लोग जानते हैं हीट और वर्क जो होते हैं, हीट एंड वर्क, ये दोनों पाथ फंक्शन होते हैं, इसीलिए ये प्रॉपर्टी नहीं होते हैं, प्रॉपर्टी नहीं होते, ठीक है ना। किसी सिस्टम के हीट और वर्क दोनों जहां गया वो प्रॉपर्टी नहीं कहे जाएंगे, ठीक है ना। स्पेसिफिक वॉल्यूम प्रॉपर्टी है, टेम्परेचर प्रॉपर्टी, जो इस पाथ फंक्शन होता है, ठीक है, वो क्या होता है, प्रॉपर्टी नहीं होता है। लेकिन जो आपका पॉइंट फंक्शन होता है, क्योंकि ये सभी पॉइंट फंक्शन है, तो ये क्या है, सिस्टम के प्रॉपर्टी, ठीक है। दसवां क्वेश्चन देखते हैं, change in internal energy of a system is zero if dash is constant. तो क्या कांस्टेंट रहेगा तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी आपका क्या होगा, जीरो होगा। ये डी वाला ऑप्शन यहाँ पे टेम्परेचर इधर आ गया है, कोई दिक्कत नहीं है, हम लिख देते हैं। तो आपके पास चार ऑप्शन है, एक है इंट्रोपी, दूसरा है मास, तीसरा है वर्क, चौथा है टेम्परेचर। तो कह रहा है कि आपका कि <clears throat> change in internal energy of a system is zero dash is constant. तो इफ डैश इज कांस्टेंट मतलब क्या कांस्टेंट रहेगा तो आपका change in internal energy zero होगा। तो अभी हमने देखा delta U is equal to क्या होता है, M C V delta T, ठीक है ना। यानी टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा तो change in internal energy zero रहेगा, क्योंकि T two minus T one अगर बराबर मतलब T two minus T one करना है और कांस्टेंट रहता तो टी वन बराबर टी टू होगा, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी कब जीरो होगा, जब आपका टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। ये सब चीज़ें सारी की सारी बताए हुए हैं, ठीक है। तो हमको नहीं लग रहा है कोई इसमें दिक्कत है। अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्या है, an ideal gas undergoes an isothermal process between state one and state two, the applicable equation is. तो ideal gas undergoes an isothermal process between state one and state two, तो वन और टू, स्टेट वन से स्टेट टू में जा रहा है और कैसा जा रहा है, आइसोथर्मल प्रोसेस। तो अगर आपका जनरल लिखे तो P one V one upon T one is equal to होता है P two V two upon T two. अब प्रोसेस आइसोथर्मल हो रहा है तो टी वन और टी टू दोनों बराबर होने चाहिए। आइसोथर्मल मतलब टेम्परेचर कांस्टेंट, तो टी वन बराबर टी टू कट गया, यानी P one V one is equal to P two V two आपका आंसर हो जाएगा। तो कौन सा वाला, ये वाला ऑप्शन, ठीक। चलिए यहाँ पे देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, an isopiestic process, in isopiestic process the remains constant. क्या रिमेन्स कांस्टेंट रहता है? तो हमने जानबूझ के क्वेश्चन लिया, आइसोपीएस्टिक कहीं ना नहीं सुने होंगे। एक्चुअली आइसोपीएस्टिक का मतलब होता है कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस, ठीक है ना। आइसोपीएस्टिक प्रोसेस मतलब आइसोबारिक प्रोसेस या कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस। तो क्या कांस्टेंट रहता है? प्रेशर रिमेन्स कांस्टेंट। तो इसमें से ये तीनों ऑप्शन सही नहीं है। क्या ऑप्शन सही है? Pressure remains constant. अब इसमें ऑप्शन गायब है, ठीक है, फिर भी हम बताते हैं। अभी पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, फिर हम आपको ऑप्शन बता रहे हैं। क्या है? In a thermodynamic, in thermodynamics a process in which the system undergoes a succession of equilibrium states is a. तो अगर एक process succession of equilibrium state से होकर के जाता है तो उसको हम लोग क्या जानते हैं, कौन सा प्रोसेस है, हैं? जो हमेशा इक्विलिब्रियम स्टेट के, ये सीरीज ऑफ इक्विलिब्रियम स्टेट से होकर जा रहा है, तो क्या बोलते हैं हम लोग, जो है क्या है, क्वासी स्टैटिक प्रोसेस। बताएं आपको, पढ़ा चुके हैं बहुत अच्छे से, क्वासी स्टैटिक प्रोसेस। इसको क्या बोलते हैं? क्वासी स्टैटिक प्रोसेस बोलते हैं। तो पहला तो ये हो गया, ये तो करेक्ट है क्वासी स्टैटिक प्रोसेस, ठीक है। फिर दूसरा रिवर्सिबल प्रोसेस भी है, ठीक है। ये क्या है? रिवर्सिबल प्रोसेस, क्योंकि क्वासी स्टैटिक प्रोसेस ही है ऐसा प्रोसेस जो रिवर्स किया जा सकता है। नियर अबाउट है, एग्जैक्टली तो नहीं है, लेकिन हम कह सकते हैं। तो आपको बताए भी थे जब पढ़ा रहे थे तो रिवर्सिबल प्रोसेस के बारे में बताया, तो क्वासी स्टैटिक और रिवर्सिबल प्रोसेस नियर अबाउट दोनों सेम है, ठीक है। हालांकि देखिए रिवर्सिबल प्रोसेस का मतलब ये होता है, जैसे हमने क्या किया, एक प्रोसेस है, यहाँ वन से टू आया, मान लीजिए वन से टू में आ, कोई सिस्टम आया, तो सिस्टम का शुरुआत में वन स्टेट में P one V one property था, ठीक है। अब दूसरे स्टेट में गया तो property P two V two हो गया। अब बताइए एक सराउंडिंग्स भी तो होगा इसका, तो सराउंडिंग्स का प्रॉपर्टी मान लीजिए initially P P zero V zero था, ठीक है, पी जीरो वी जीरो था। अब क्या हो गया, पी नॉट डैश और वी नॉट डैश हो गया दूसरे स्टेट में आके, ठीक है। अब आप क्या कर रहे हैं, एक रिवर्सिबल प्रोसेस तभी होगा जब आप क्या करें, दूसरे से दो स्टेट टू से आप सिस्टम को स्टेट वन में ले जाएं, और स्टेट वन में ले जाएंगे तो जाहिर सी बात है सिस्टम का तो वही मिल जाएगा फिर से प्रॉपर्टी, लेकिन सराउंडिंग्स का भी वही प्रॉपर्टी मिलना चाहिए, जो कि ऐसा कभी नहीं होता है। कोई भी प्रैक्टिकल प्रोसेस नहीं है जो पूरी तरह से रिवर्सिबल प्रोसेस होता है, लेकिन क्वासी स्टैटिक प्रोसेस जो होगा वो नियर अबाउट रिवर्सिबल होता है, ठीक है, क्योंकि ये सीरीज ऑफ इक्विलिब्रियम स्टेट से जैसे आया है वैसे ही आप धीरे धीरे सीरीज ऑफ इक्विलिब्रियम स्टेट से इसको वापस ले जा सकते हैं, ठीक है। तो जब कोई system under undergo succession of equilibrium state and equilibrium state के सक्सेशन से होके जाता है, जैसे यहाँ पे दिखाया हमने एक एक पॉइंट से, तो वो क्या होता है, क्वासी स्टैटिक प्रोसेस होता है। ये तो एकदम एक्यूरेट है, लेकिन अगर आपके ऑप्शन में ये भी दिया है, क्योंकि दो दो ऑप्शन करके दिया है, जैसे ऑप्शन ए लिखा है वन एंड थ्री, ठीक है, ऑप्शन ए लिखा one and three, option B लिखा है, हम ऑप्शन बता देते हैं, ऑप्शन ए लिखा है one and three, option B लिखा one and two, option B क्या लिखा वन एंड टू, जो कि सही है, वन एंड टू ही सही है। ऑप्शन सी लिखा है थ्री एंड फोर और ऑप्शन डी लिखा है टू एंड फोर, ठीक है, तो three and four, two and four, तो दो, यही दो करेक्ट होंगे, बाकी ये नहीं, इरिवर्सिबल प्रोसेस नहीं होगा, पाथ इंडिपेंडेंट प्रोसेस भी नहीं होगा। तो कौन सा वाला, बी वाला ऑप्शन होगा, वन एंड टू, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in thermodynamics which of the following statements are true. कौन सा, पहला work is path independent function, दूसरा work is path dependent function, ठीक है, work is path dependent function, work is area under the curve in a PV diagram, work and heat energy are completely interchangeable. तो कौन सा वाला ऑप्शन सही होगा, इसको हमने बहुत अच्छे से आपको बताया हुआ था, ठीक है। तो पहला चीज तो ये जान लीजिए कि ये पाथ डिपेंडेंट फंक्शन होता है, work is path dependent function, ये तो हम लोग जानते हैं, पाथ पर डिपेंड करता है, ये पॉइंट फंक्शन नहीं होता, इंडिपेंडेंट नहीं होता है। मीन्स कहने का मतलब ये आपका पीवी डायग्राम है, तो ये पाथ पे अगर जा रहा है, ये पाथ फॉलो कर रहा है वन से टू जाने के लिए, और ये पाथ फॉलो कर रहा है वन से टू जाने के लिए, तो इसके लिए वर्क डन कुछ और होगा और इसके लिए इस पाथ के लिए वर्क डन कुछ और होगा। तो स्टेट पॉइंट्स पर डिपेंड नहीं करता है, भले ही सेम स्टेट पॉइंट्स पर गया है, पाथ जो है दूसरा चूज किया है, ठीक है, सिस्टम एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाने में दूसरा पथ फॉलो किया है, तो इसीलिए जो वर्क डन होगा या हीट ट्रांसफर होगा दोनों में अलग अलग होगा। तो वर्क क्या होता है, पाथ डिपेंडेंट फंक्शन होता है, ठीक है। और ये भी सत्य है कि work is area under the curve in a PV diagram. तो पीवी डायग्राम के नीचे जो कर्व का एरिया होगा, अगर वन से टू इस पाथ को हम देखें तो इस पाथ से जो एरिया, ये, ये, ये जो एरिया मिला है हमको यहाँ से यहाँ तक, यही क्या कहलाएगा, वर्क डन को बताता है, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन सही है।
पहला ऑप्शन तो गलत है, दूसरा सही है, तीसरा सही है, और चौथा work and heat are, heat energy are completely interchangeable, ये भी गलत है, क्योंकि सेकेंड लॉ में हमने देखा कि टोटल जो है हीट एंड वर्क को क्या होता है, कंप्लीटली नहीं बदला जा सकता। देखिए <clears throat> वर्क को पूरी तरह से हीट में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन हीट को पूरी तरह से वर्क में कन्वर्ट कर पाना मुश्किल है, सबसे मुश्किल काम यही है, ठीक है ना। जो कि सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स जो हमने देखा केल्विन प्लांक स्टेटमेंट, वही चीज बताता भी है, ठीक है। तो कौन सा वाला ऑप्शन टू एंड थ्री सही है, तो टू एंड थ्री किसमें है, डी में है, तो डी ऑप्शन हमारा सही है। अगला क्वेश्चन है SI unit of specific heat capacity is, तो क्या है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी है, ध्यान से समझिएगा। देखिए एक होता है स्पेसिफिक हीट जो कि हम लोग जानते हैं कि Q is equal to M C delta T, इस तरह से आप सिंपल फार्मूला जानते हैं। तो C is equal to होता है Q by M delta T। Specific heat capacity, heat capacity का मतलब होता है, हीट कैपेसिटी का मतलब होता है एम इंटू सी, ये होता है हीट कैपेसिटी। हीट कैपेसिटी क्या होता है, ध्यान से समझिएगा, M into C heat capacity होता है, ठीक है, और सी क्या होता है, स्पेसिफिक हीट होता है। और वो क्या लिखा, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, क्या कर दिया, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, तो यानी वो स्पेसिफिक हीट की ही बात कर रहा है, क्योंकि हीट कैपेसिटी ये होता है और स्पेसिफिक कर देंगे तो एम से क्या करेंगे आप, डिवाइड करेंगे, यानी क्या आप निकाल रहे हैं एक्चुअली में, सी ही तो आया, एम से डिवाइड करें तो सी ही मिला, यानी क्या होगा, जूल पर केजी केल्विन, ठीक है ना। तो जूल पर केजी केल्विन होगा ये, सॉरी यहाँ पे के यहाँ पे भाग के चलाया, यहाँ पे रहना चाहिए, तो बी वाला ऑप्शन सही होगा, जूल पर केजी केल्विन, ठीक है। <coughs> चलिए अब बढ़ते हैं, यहाँ देखिए, तो आपके सामने क्वेश्चन है, a one metre cube of a gas at five bar pressure is compressed at constant temperature to zero point five metre cube, ठीक है। तो आपका <clears throat> वन की one metre cube of a gas at five bar pressure is compressed at a constant temperature to 0.5 metre cube, what is the final pressure, final pressure क्या होगा? तो आपके सामने दो ऑप्शन है। एक तो है कि आप कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस में हम, सॉरी कांस्टेंट टेम्परेचर में आप जानते हैं कि P one we one क्या होगा, पी इंटू वी कांस्टेंट होगा, यानी P one V one is equal to P two V two, ये फार्मूला होगा कांस्टेंट प्रेशर प्रोसेस में, सॉरी कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस में, जाहिर सी बात है यही फार्मूला होगा। लेकिन ये फार्मूला रखने से अच्छा है आप सीधे सीधे देखिए कांस्टेंट टेम्परेचर प्रोसेस क्या होता है, कांस्टेंट टेम्परेचर में प्रेशर जो होता है वॉल्यूम के क्या होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, या वॉल्यूम जो होता है प्रेशर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, दोनों बातें सही है। तो अगर देखिए वॉल्यूम क्या है, पहले वन मीटर क्यूब है, एक मीटर क्यूब आयतन है, आयतन घट के 0.5 मीटर क्यूब हो रहा है, तो एक से 0.5 होना मतलब आधा हो रहा है, आधा हो रहा है कि नहीं? तो वॉल्यूम क्या हो रहा है, जो है टू टाइम्स डाउन हो रहा है, तो प्रेशर क्या होगा, टू टाइम्स अप होगा, यानी दो गुना जो है अगर घट रहा है वॉल्यूम तो प्रेशर दो गुना बढ़ेगा। तो आप चाहें तो इस इसमें रख के भी लगा सकते हैं, तब भी वही आंसर आएगा, और इस तरह से करेंगे तब भी वही आंसर आएगा, यानी पांच क्या हो गया, दो गुना हो गया, यानी पांच दूनी दस बार, तो आंसर आ जाएगा सी वाला ऑप्शन दस बार। डी वाला ऑप्शन है नन ऑफ these, यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये वाले ऑप्शन नहीं होंगे, सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा दस बार, ठीक है। चाहे तो आप फार्मूला रख के यहाँ पे लगा सकते हैं। देखिए फार्मूले से भी करके दिखा दे रहे हैं आपको, ताकि आपके लिए कोई डाउट न बचा रहे, ठीक है। तो P one V one is equal to क्या होगा, P two V two. P one क्या है, पांच बार, बार में ही रखते हैं, या फिर अगर चेंज करेंगे तो दस के घात पाँच से गुणा कर देंगे तो पास्कल में हो जाएगा। और वी वन क्या है, एक मीटर क्यूब, पी टू क्या है निकालना हमको, वी टू क्या है जीरो पॉइंट फाइव मीटर क्यूब, तो यहाँ से पी टू क्या हो जाएगा, five into ten to the power five, ठीक है, सॉरी पाँच बार है ना, हाँ ठीक है, और इंटू जीरो पॉइंट फाइव, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से हो जाएगा पचास बटे पाँच, क्योंकि दस का ऊपर नीचे गुणा कर देंगे, दस के पाँच है ही, तो पाँच दस बार में ten into ten to the power five, तो ten to the power five बार में फिर कन्वर्ट हो जाएगा पास्कल, यानी टेन बार आ गया आंसर, यही आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है in isentropic process which of the following properties remain constant, remains constant, remain होना चाहिए, रिमेन्स। तो ए है टेम्परेचर, बी है एंट्रोपी, सी है प्रेशर और डी है वॉल्यूम, ठीक है। A temperature, B entropy, C pressure, D volume, तो कौन सा वाला होगा आइसेंट्रोपिक प्रोसेस में? एस क्या होता है कांस्टेंट, यानी एंट्रोपी क्या होता है कांस्टेंट रहता है, ठीक है।
ये तो हम लोग बहुत देखे हुए हैं, ठीक है। कह रहा in a reversible isothermal process for ideal gas, ठीक है, इज जीरो, क्या है? जीरो, ठीक है। तो ये ये तो नहीं है, ये यहाँ पे कुछ भरने के लिए नहीं है। कह रहा in a reversible isothermal process for ideal gas is zero, क्या है जो जीरो है, ठीक है। तो वो क्या है जो जीरो है, क्या है? Reversible isothermal process. Isothermal process हो रहा है तो क्या होगा, change in internal energy zero होगा कि नहीं, क्योंकि डेल्टा यू यही तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी होता है और M C V delta T होता है, और यही जब जीरो है तो सब गुणा होकर क्या हो जाएगा, चेंज इन इंटरनल एनर्जी भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि आइसोथर्मल का मतलब होता है डेल्टा टी जीरो होना, तापमान में कोई परिवर्तन नहीं होना, ठीक है ना। तो ये चीजें हो गई आपके सामने। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपका, sequence of processes that eventually returns the working substance to its original state is known as. तो क्या होता है, sequence of process that eventually returns the working substance to its original, तो यहाँ से चला फिर ओरिजिनल पर आ गया, क्या कहलाता है, थर्मोडायनेमिक साइकिल। कहाँ है, thermodynamic cycle, option A correct, ठीक है। उसको क्या बोलते हैं हम लोग, थर्मोडायनेमिक साइकिल, ठीक। अब देखते हैं अगला, a close system is one in which, क्या लिखा है कि ए क्लोज सिस्टम, सॉरी ये क्या हो रहा है, ए क्लोज सिस्टम, सही है, a close system is one in which mass does not cross boundaries of the system though energy may do so. यानी कि क्लोज सिस्टम ऐसा सिस्टम है जिसमें मास क्रॉस नहीं कर पाता बाउंड्री को, लेकिन एनर्जी ऐसा कर पाता है। Mass crosses the boundary but not the energy, neither mass nor crosses the boundary, both energy and mass crosses the boundary. D option है, both energy and mass crosses the boundary, ठीक है, ऐसा है। तो क्या होगा, mass does not cross the boundary, ठीक है, क्या होगा, हाँ सॉरी मास, हाँ mass does not cross the boundary, यानी कि हम लोग जानते हैं क्लोज सिस्टम में क्या होता है, ये हमारा क्लोज सिस्टम, अगर इसको बर्नर से हम गर्म भी कर रहे हैं तो ये हमारा क्या है, क्लोज सिस्टम है, ठीक है। जो क्या कर रहा है, इसको गर्म तो कर रहे हैं लेकिन कोई ये बंद है तो मास तो क्रॉस नहीं कर रहा है बाउंड्री को, क्योंकि ये बाउंड्री सिस्टम का बाउंड्री है, केवल एनर्जी जो है जो कि इन टर्म्स ऑफ हीट जो है यहाँ पे क्रॉस कर रहा है, ठीक है। तो अभी आज के लिए इतना ही, अभी और भी क्वेश्चन है इसमें तो हम लोग आगे करेंगे आगे के क्लासेज में। अभी के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।